आसिफ का मैं रुख करूंगी, मऊ से लगातार मेरे साथ बने हुए हैं। देखिए आसिफ, चंदौली से अश्विनी भी हमारे साथ बने हुए हैं। ग्यारह दशमलव दो पांच प्रतिशत यहाँ मतदान हुआ है, सबसे ज्यादा अन्य जनपदों के हिसाब से बहुत ज्यादा। मऊ में सबसे कम मतदान हुआ, क्या वजह है इसके पीछे आसिफ? सात दशमलव तीन प्रतिशत मतदान सिर्फ।
जी, आपको बता आपको बता दें जी हाँ, इसके पीछे अ, कोई ना कोई वजह हो सकती है, लेकिन जो अब जो है वो लगातार जो है भीड़ जो है निकल चुकी है, तो उम्मीद करते हैं तो ग्यारह बजे तक जो रिजल्ट आएगा वो अ, अच्छा हो, अच्छा ही हो सकता है, अच्छा देखने को मिलेगा।
हम्म
लेकिन जो वोटर्स है वो धीरे-धीरे अभी अपने-अपने घर से निकल रहे हैं, तो उम्मीद करते हैं जो अब जो अ, रिजल्ट आएगा वो अच्छा होने वाला है, क्योंकि जनता तो यहाँ की जागरूक है, लगातार वोट करना भी चाह रही है। जो युवा हैं वो भी काफी उत्सुक हैं वोट करने के लिए। हालांकि इसके पहले भी जब हम लोगों ने जनता से जानने की कोशिश की तो जनता ने साफ तौर पे कहा कि अब की बार वोट देना है और कुछ बदल अलग करना है, कुछ विकास के मुद्दे पर बात होगी, न ही जातिवाद के मुद्दे पर बात होगी।
हम्म हम्म
शायद यही वजह हो सकती है कि कहीं ना कहीं कई मुद्दे हैं। और आपको बता दें कि लगातार जो है जो वोटर से अगर हम बात करें, वोटर अपने अपने घरों से धीरे धीरे जो है एक एक करके निकल रहे हैं। जी
बिल्कुल, यानी हो सकता है कि हमें जो वोटिंग परसेंट है वो ग्यारह या बारह बजे के बाद ज्यादा देखने के लिए मिले। महिलाएं जो हैं सारे कामकाज निपटाकर तब मतदान बूथों पर पहुंचे, ऐसी तस्वीर भी हो सकती है आसिफ।
जी हाँ, यह ऐसी तस्वीर भी हो सकती है क्योंकि कुछ महिलाएं होती हैं जो घर पे कई काम होते हैं, घर के काम-काज करके जो है वो निकल स-, निकल सकते हैं।
हम्म
जो पुरुष हैं, जो, जो नौ लाख पुरुष हैं, नौ लाख सात हजार चार सौ पैंतालीस पुरुष हैं, वो लगातार जो है अपने अपने घरों से जो है वो धीरे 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 करके निकल रहे हैं। तो उम्मीद करते हैं जो ग्यारह से बारह बजे जो परसेंटेज आना आ, आने को है वो कुछ अलग ही देखने को मिल सकता है।
हम्म हम्म आप जिस बूथ पर मौजूद है वहां पर कैसी तस्वीर है आसिफ? कौन से विधानसभा के बूथ पर मौजूद है आप?
जी आपको बताएं, जिस मऊ सदर विधानसभा के बूथ पर हम हैं और यहाँ पे जो देख सकते हैं लगातार जो वोटर्स हैं वो निकल रहे हैं और वोट
हम्म बात करने की कोशिश करिएगा आसिफ इनसे। महिलाएं आ रही हैं, कुछ मुस्लिम महिलाएं।
आ, अब बात करने की कोशिश करेंगे इनसे भी। आ, मैडम, किन मुद्दे को लेकर के वोटिंग करेंगे आप? लाइव हैं, किन मुद्दे को लेकर के वोट किया है? क्या मुद्दा होगा, कुछ मुद्दा होगा वोट करने का?
हाँ, यही होगा कि अच्छी सरकार आए देश के लिए, सही
जी जी
अच्छी सरकार
रहे।
हाँ।
मतलब पांच साल अच्छे थे नहीं थे, ये पूछिए ना इनसे।
अच्छा, पांच साल आपके अच्छे थे? जो पांच साल आपके जो गुजरे हैं, पांच साल अच्छे थे योगी सरकार के?
हाँ, ठीक थे।
ठीक ही थे। तो क्या बदलाव चाहती हैं या फिर क्या चाहती हैं?
हम्म। थोड़ा और बदलाव चाहते हैं।
और बदलाव चाहती हैं। जी, आपको बता दें कि ये लोग और बदलाव चाहते हैं और चाहते हैं कि कुछ अलग हो, कुछ अलग से हो, कुछ नया हो, कुछ, क्योंकि जो बीच में
हम्म कुछ कुछ पुरुष भी हैं पीछे, उनसे भी बात करिएगा आसिफ।
जी बताइए, क्या बदलाव चाहते हैं?
बदलाव चाहते हैं, अखिलेश की सरकार आना चाहिए।
अच्छा, क्या बदलाव चाहते हैं?
बताओ ना, बेरोजगारी बहुत ज्यादा है, महंगाई हो गया है।
हाँ,
बेरोजगारी बहुत ज्यादा है।
अच्छा, किन मुद्दे को लेकर के आपने वोट किया?
विकास के लिए।
विकास के मुद्दे को लेकर। विकास में तो क्या जो सरकार अभी मौजूदा रही है, क्या ये विकास किया है?
कुछ नहीं किया है पाँच साल।
कुछ नहीं किया है।
बेरोजगारी है।
अच्छा अच्छा,
अखिलेश यादव आना चाहिए।
आप देख सकते हैं जो लोग हैं, कुछ लोग ऐसे भी हैं जो
बिल्कुल आसिफ, देखिए कुछ कुछ ऐसे कुछ ऐसे वोटर्स हैं जो खुलकर नहीं बोल पा रहे हैं, जो छेप जा रहे हैं, लेकिन कुछ ऐसे हैं जो मुखर होकर बोल रहे हैं कि हमें तो इसकी सरकार चाहिए, इन पांच सालों में कुछ नहीं हुआ है।
जी जी
जैसा कि अभी एक वोटर हमारे साथ जुड़े थे, उन्होंने साफ तौर पर कहा कि अखिलेश की सरकार चाहिए, इन पांच सालों में कुछ नहीं हुआ है। यानी कि बदलाव की स्थिति तो है।
जी
देखिए पूर्वांचल बीजेपी का गढ़ माना जाता है कि बीजेपी यहाँ से सीटें आराम से निकाल लेती है, पश्चिम से थोड़ी मुश्किल होती है लेकिन पूर्वांचल से आसानी से निकल जाती हैं। लेकिन इस बार तो पूर्वांचल में भी मुश्किलें हैं आसिफ, ये मानना होगा।
हाँ, पूर्वांचल में बीजेपी के लिए मुश्किलें बढ़ सकती हैं क्योंकि कई आ, कई ऐसे दिग्गज यहाँ पे भी हैं, जैसे दारा सिंह चौहान है और पूर्व राज्यपाल हैं, तो उनके राज्यपाल हैं, बिहार के राज्यपाल हैं, उनके लड़के जो है रामविलास चौहान है।
हम्म
और फिर उसके बाद अगर हम बात करें कि मधु मोहम्मदाबाद की बात कर रहे हैं, पूनम सरोज हैं, तो कहीं ना कहीं जो आपकी जो लड़ाई रहेगी वो बहुत दिलचस्प रहेगी, देखने को मिल दिलचस्प देखने को मिल सकता है।
हम्म
तो जनता है ये भी बदलाव जो है चाह रही है। जी
बिल्कुल। अश्विनी, अगर वहां का जिक्र करूं चंदौली का, तो सुरक्षाकर्मी बहुत ज्यादा मुस्तैदी के साथ यहां पर डटे हुए हैं। अश्विनी देखिए, अभी मऊ से भी आसिफ हमारे साथ बने हुए हैं। आसिफ से हमने जानने की कोशिश की कि मतदाताओं से पूछे, वहां पर उन्होंने मतदाताओं से पूछने की कोशिश की तो कुछ तो झेप जा रही हैं, लेकिन कुछ मुखर होकर बोल रही हैं कि अखिलेश यादव की सरकार इस बार चाहिए क्योंकि पांच सालों में विकास नहीं हुआ है। चंदौली में भी ऐसा ही कुछ नजर आ रहा है। अश्विनी को अनम्यूट करिएगा। बिल्कुल अश्विनी बोलिए।
जी जी मैं बताना चाहूंगा कि मतदाता जो हैं अब जागरूक हो गए हैं, वो परिणाम दिखाना चाहते हैं ना कि बोलना चाहते हैं। कुछ मतदाता हैं जो कि वो बोल रहे हैं, लेकिन बाकी मतदाता जो हैं अंडरस्टूड शब्दों में अपनी भाव को व्यक्त कर रहे हैं और साइलेंट मतदान कर रहे हैं, जिसका परिणाम भी चौंकाने वाला होगा।
हम्म
और नेक टू नेक लड़ाई चल रही है, बहुत कम वोटों के अंतराल से जात जीत हार होने की संभावना व्यक्त की जा रही है।
हम्म चलिए ठीक है, आप नजर बना के रखिएगा अश्विनी।
जी।
और एक बार फिर से अपने दर्शकों को बता दें कि नौ जिले हैं, चौवन विधानसभा सीटें हैं जिन पर मतदान लगातार जारी है। इन जिलों में चंदौली भी शामिल है। चंदौली में कुल चार विधानसभा सीटें हैं। इन चारों विधानसभा सीटों पर कुल तिरालीस प्रतिशत तिरालीस प्रत्याशी जो हैं वो चुनावी मैदान में हैं और चंदौली जनपद की इन चार विधानसभाओं में कुल मतदाताओं की संख्या जो है वो भी भारी है। ऐसे में कुल नौ सौ पच्चीस मतदान केंद्र बनाए गए हैं और जो बूथ हैं वो सोलह सौ से ज्यादा हैं। जनपद के सभी मतदान केंद्रों पर सुरक्षा के भी कड़े इंतजाम किए हुए हैं। और वहीं इसी बीच बसपा सुप्रीमो मायावती ने ट्वीट किया है और कहा कि यूपी में पूर्वांचल के नौ जिलों की चौवन विधानसभा सीटों पर आज सातवें और अंतिम चरण के मतदान में वोटरों की भारी भागीदारी जरूरी है ताकि आपके वोट की ताकत से छलावा और वादा खिलाफी आदि से मुक्त जनहित और जन कल्याण को समर्पित आपकी आजमाई हुई बी एस पी सरकार यहां बन सके। आगे वो कहती हैं, आसिफ आप भी सुनिएगा और अश्विनी आप भी सुनिएगा। मायावती कहती हैं कि जातिवादी, सांप्रदायिक, संकीर्ण, द्वेषपूर्ण और अहंकारी सोच से काम करने वाली सरकार से मुक्ति मिल सके, जिसकी चक्की में यूपी की जनता पिछले दस सालों से पिस रही है। सीधे तौर पर दस साल मतलब बीजेपी पर भी निशाना साधा है और सपा पर भी निशाना साधा है। अच्छे दिन के इंतजार में कभी सपा तो कभी भाजपा पर बेवजह भरोसा करती आई है जनता। केवल बी एस पी पर ही भरोसा उचित है। जनता कितना भरोसा जता पा रही है बी एस पी पर, जो उसका कोर वोटर है, क्या लग रहा है मतदान करने के लिए पहुंच रहा है और समझ पा रहा है? बसपा सुप्रीमो मायावती ने जो ट्वीट किया है उसे अश्विनी आप बताइए पहले।
जी, बताना चाहेंगे कि वोटर जो बसपा वोटर हैं थोड़ा सा वो गरीब तबके के हैं और ट्वीट आदि उनके यहाँ नहीं पहुंच पाता है जितना भारी मात्रा में अन्य पार्टियों के कार्यकर्ताओं तक पहुंचता है।
हम्म हम्म
लेकिन ये बताना चाहेंगे कि यहाँ पिछले दिनों मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ का कार्यक्रम था सकलडिया विधानसभा में, उस दौरान सभा के यहाँ सिटिंग विधायक प्रभु नारायण सिंह यादव हैं और प्रशासन के बीच में झड़प हुई थी।
हम्म हम्म
तब भी मायावती ने नेशनल चैनल पर अपना बयान दिया था कि ऐसे विधायक ऐसे पार्टी को हमें रोकना होगा और इसके लिए अपने वोटरों से अपील की थी।
बिल्कुल।
तो हालांकि दोनों पर, दोनों पार्टियों पर निशाना साध रही है मायावती, लेकिन सपा पर विशेष आक्रोश दिखा रही है।
हम्म
जी
हम्म बिल्कुल। और आसिफ देखिए, बसपा सुप्रीमो मायावती कहती है कि बातें कम और काम अधिक किया है और हमारा बेहतरीन रिकॉर्ड रहा है, लेकिन सपा और भाजपा ने सिर्फ जनता को ठगने का काम किया है। तो बसपा पर कितना भरोसा जता रही है जनता मऊ की?
जी जी हाँ, ये हम जनता से ही जानेंगे कि बसपा पर कितना भरोसा जता रही है।
जी
आप वोट करके आए हैं, किन मुद्दे को लेकर के वोट किया है?
देखिए, आज की जो एकल समस्या है नौजवानों के रोजगार के लिए, रोजगार रोजगार पे जो है वोट हो रहा है और इसी किसी ज़्यादा दर में नहीं, जो बेहतर जो सरकार जो है रोजगार देगी नौजवान सबका उसी को वोट कर रहा है।
हाँ। अच्छा, मायावती कह रही हैं कि विकल्प बसपा है, क्या कहेंगे इसको लेकर? बसपा ही एक।
मायावती जी का जो है तो इसमें कोई जनाधार नहीं लग रहा है, लड़ाई दो ही पक्ष में है, भाजपा।
आप देख सकते हैं यहाँ पे जो लोग हैं।
चलिए ठीक है आशिफ, आम जनता क्या कह रही है वो समझने की कोशिश हम कर रहे हैं। आप को यहाँ मैं रोकूंगी, एक बड़ी खबर आ रही है, जरा वो हम आम दर्शक तक पहुंचा दें। अमेठी से बड़ी खबर है जहां पर ग्रामीण लामबंद हो गए हैं। बड़ी जानकारी इस वक्त की, पूर्व ग्राम प्रधान उनके बेटे और बेटी के खिलाफ लामबंद हुए हैं। पूर्व प्रधान पर ग्रामीणों ने गंभीर आरोप लगाए। ग्रामीणों से करोड़ों रुपए वसूलने का आरोप है। शौचालय पट्टे के नाम पर पैसे वसूलने का आरोप यहाँ दिखाई दे रहा है। बड़ी खबर इस वक्त की मिल रही है अमेठी से, जहां पर ग्रामीण लामबंद हो गए हैं। तो तस्वीरें भी आपको दिखा रहे हैं। देखिए अमेठी में ग्रामीण पूरी तरह से लामबंद हो गए हैं। पूर्व प्रधान जो है और उनके पति और बेटे के खिलाफ लामबंद की तस्वीरें सामने आई हैं। पूर्व प्रधान पर ग्रामीणों ने गंभीर आरोप लगाए, करोड़ों रुपए वसूलने का आरोप, शौचालय पट्टे के नाम पर पैसा वसूलने का आरोप लगाया है। तो ग्राम सभा जगराम नगर के ग्रामीणों ने पूर्व प्रधान पर आवास शौचालय पट्टे के नाम पर हजारों ग्रामीणों से करोड़ों रुपए वसूलने का गंभीर आरोप लगाया।
प्रधान हमारे यहाँ जगदीश जो है, उनके पुत्र पुत्र रविंदर जो हैं, ये हमसे पैसा लिए थे ईंट के लिए, मतलब बनवाना था हमको कॉलोनी देने के लिए, करीब उसके लिए पंद्रह हज़ार रुपये लिए, अड़तीस हज़ार रुपये ईंट के लिए आर टी जी एस करवाए थे, लिए थे। अभी तक कह रहे थे कि प्रधान हम हो जाएंगे, तुमको देंगे पैसा, लेकिन अब ये पैसा दे नहीं रहे हैं। अभी कह रहे हैं कि हमको नहीं दिया आपने, और या तो आप हमसे आके अकेले में मिले, यही सब हमको कह रहे हैं। झगड़ा झंझट पे आमादा हैं ये, इसलिए हम यहाँ प्रार्थना पत्र देने आए हैं।
तो ऐसे में और कितने लोगों से पैसा लिया है इसने?
ये सब बहुत से लोगों से लिया है जिसका हमें नाम मालूम नहीं है, कम से कम सौ दो सौ आदमी से लिया है।
तो uttar pradesh विधानसभा चुनाव दो हज़ार बाईस का आखिरी अंतिम चरण आज है, सातवां चरण, और उसके बाद फिर दस मार्च को काउंटिंग होनी है, मतगणना होनी है। कौन सत्ता पर काबिज होगा और कौन वापस सत्ता से नीचे गिरेगा ये देखना होगा। लेकिन आज की तस्वीरें ये तय कर देगी कि आखिर किसकी सरकार बनती हुई नजर आ रही है। सुबह सात बजे से नौ जिलों की चौवन सीटों पर मतदान शुरू हो चुका है और करीब दस बज चुके हैं। वोटिंग परसेंट जो है नौ बजे तक का वो भी सामने आ चुका है, जहां पर चंदौली में सबसे ज्यादा मतदान हुआ है और सबसे कम मऊ में हुआ है। ऐसे ही लगातार अपडेट हम आप तक पहुंचाते रहेंगे, पल पल की खबर आप तक पहुंचाते रहेंगे। News World India की टीम ग्राउंड जीरो पर लगातार बनी हुई है। फिलहाल एक बहुत छोटे से ब्रेक के लिए रुक रहे हैं, जल्द लौटेंगे।